Congress ने कर ली पूरी तैयारी, अब चुनाव में bjp से होगा असली मुकाबला। पांचों लोकसभा सीट पर मैदान फतेह करने की तैयारी में Congress के सिपाही। Haridwar और Nainital का Congress ने सुलझा लिया पेच, अब होगा दिलचस्प मुकाबला। Haridwar में होगा रावत वर्सेस रावत, महामुकाबले में कौन मारेगा बाजी। देवभूमि की सभी 5 लोकसभा सीटों पर चुनाव लड़ने के लिए Congress के सिपाही अब तैयार हैं। Haridwar और Nainital की सीट पर Congress में काफी समय से पेच फंसा हुआ था, जिस पर सस्पेंस अब खत्म हो गया। यानी कि Congress अब bjp का मुकाबला करने के लिए पूरी तरह तैयार है। bjp भी Haridwar और Nainital को लेकर Congress पर हमला बोल रही थी, लेकिन Congress ने अब bjp पर लगाम लगा दी है। Congress ने दिग्गज नेता और पूर्व सीएम harish rawat को Haridwar से मैदान में उतारने का इरादा कर लिया है। वहीं Nainital से Mahendra Pal का टिकट फाइनल हो चुका है। चलिए अब आपको इन दो सीटों पर होने वाले दिलचस्प मुकाबले के बारे में विस्तार से बताते हैं। Congress के लिए Haridwar और Nainital सीट पर प्रत्याशी तय करना चुनौतीपूर्ण था। लगातार मंथन का दौर चल रहा था, लेकिन नामों पर सहमति नहीं बन पा रही थी। लंबी माथापच्ची के बाद आखिरकार दोनों सीटों पर Congress ने अपने प्रत्याशियों के नाम फाइनल किए। दिल्ली में केंद्रीय चुनाव समिति और पार्टी के शीर्ष नेताओं ने Haridwar से harish rawat और Nainital से Mahendra Pal के नाम पर अपनी सहमति जता दी। Congress जल्द ही इन दो नामों का ऐलान कर देगी। भले ही Congress ने Haridwar और Nainital की सीट पर प्रत्याशियों के नामों का ऐलान करने में देरी की हो, लेकिन जिन दो चेहरों को मैदान में उतारा है, उससे दोनों ही सीटों पर मुकाबला काफी रोमांचक हो गया है। हालांकि पहले से ही माना जा रहा था कि harish rawat को ही Haridwar के रण में उतारा जाएगा, लेकिन harish rawat काफी समय से चुनाव लड़ने को लेकर बातों को गोल गोल घुमा रहे थे। दरअसल harish rawat अपने बेटे वीरेंद्र रावत के लिए Congress आलाकमान से टिकट की पैरवी कर रहे थे। रावत ने अपने बयान में साफ कहा था कि मेरा बेटा राजनीति में काफी समय से सक्रिय है और वो चुनाव लड़ने के लिए तैयार है, लेकिन आखिर में उन्हें Congress के हाईकमान के सामने झुकना पड़ा।
चुनाव लड़ने की राजनीति से बाहर निकलना चाहता हूँ और उसके लिए यही अवसर है। नहीं तो फिर एक बार फंस गया तो इसका अर्थ ये होगा कि अगले 10 साल तक फिर जो है मुझे चुनाव लड़ने की राजनीति का हिस्सा बना रहना पड़ेगा।
तो इसलिए मैंने निर्णय लिया कि यदि पार्टी के हित में होगा और पार्टी के लिए पार्टी समझेगी कि मेरे संबंधों का, मेरे नाम का, मेरे काम का उपयोग किया जा सकता है, तो मेरा बेटा उसको उस काम को बेहतर तरीके से कर पाएगा। और वो राजनीति में है, वाइस प्रेसिडेंट हैं इसमें प्रदेश Congress के, और बरसों से काम कर रहे हैं। खानपुर क्षेत्र में ये उन्हीं की तैयारी थी जिसका लाभ मिस्टर सिंह मास्टर को मिला। तो ये है, तो इसलिए मैंने उनका नाम आगे किया।
Harish Rawat का नाम फाइनल होने से Haridwar सीट अब प्रदेश की सबसे हॉट सीट में से एक हो गई है। ऐसा इसलिए क्योंकि Haridwar में अब मुकाबला रावत वर्सेस रावत के बीच होगा। पूर्व सीएम वर्सेस पूर्व सीएम का ये मुकाबला बेहद दिलचस्प होने वाला है, क्योंकि bjp ने Haridwar सीट से Trivendra Singh रावत को मैदान में उतारा है। त्रिवेंद्र भी उत्तराखंड के सीएम रह चुके हैं और Haridwar में उनकी पकड़ मजबूत है। ऐसे में अब Haridwar की लड़ाई देखने लायक होगी। Haridwar के साथ ही Nainital में राजनीतिक जंग जबरदस्त होने वाली है। Congress ने वहां से Mahendra Pal को मैदान में उतारा है। Mahendra Pal Nainital हाईकोर्ट के वरिष्ठ वकील हैं और जनता दल से पूर्व में सांसद भी रह चुके हैं। दिग्गज नेता एनडी तिवारी के आग्रह पर जनता दल छोड़ उन्होंने Congress का दामन थामा था। ऐसे में पाल Nainital के ही निवासी हैं और जमीनी मुद्दों पर उनकी पकड़ मजबूत है। अब उनका मुकाबला bjp के अजय भट्ट से होगा। पार्टी ने उन्हें लगातार दूसरी बार प्रत्याशी बनाए हैं। Congress Mahendra Pal के लिए ये मुकाबला बिल्कुल भी आसान नहीं होने वाला है, क्योंकि 2019 के लोकसभा चुनाव में अजय भट्ट को भाजपा ने पूर्व सीएम Harish Rawat के खिलाफ Nainital सीट से मैदान में उतारा था। तब अजय ने पूर्व मुख्यमंत्री Harish Rawat को 3,39,096 वोटों से मात दी थी। प्रत्याशियों का ऐलान न होने की वजह से Congress bjp से पिछड़ती हुई नजर आ रही थी। bjp ने जहां बहुत पहले ही अपना चुनावी प्रचार अभियान शुरू कर दिया था, वहीं Congress सीटों के बंटवारे में उलझी हुई थी, जिसको लेकर bjp नेता Congress पर हमलावर थे। Congress की चुनावी रणनीति पर सवाल उठाए जा रहे थे, लेकिन अब Congress ने दिग्गजों को चुनावी दंगल में दम दिखाने के लिए उतार दिया है। इंतजार है आधिकारिक घोषणा का, जिसके बाद Congress के ये धुरंधर चुनावी मैदान में अपने प्रतिद्वंदियों से टक्कर लेने के लिए उतर आएंगे। हालांकि इस महायुद्ध में जीत का सेहरा किसके सर सजेगा, ये चुनाव के नतीजे ही बताएंगे।
Shresth Uttarakhand पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें Shresth Uttarakhand.